हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन में हम क्लास 11th के मैथ्स को और आगे बढ़ाने वाले हैं और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम क्लास 11th के मैथ्स के चैप्टर नंबर 3 यानी कि trigonometric functions को पढ़ेंगे। और उस चैप्टर की पहली वीडियो तो नहीं है ये, इससे पहले भी आपने वीडियोस देखी होंगी इस चैप्टर की। तो ये जो वीडियो है ये डेडिकेटेड है आपके exercise 3.2 के सोल्यूशन पे, यानी जो आपका NCERT है उसमें जो exercise 3.2 है उसका सोल्यूशन वीडियो है ये। हर एक क्वेश्चन जो आपके NCERT के exercise 3.2 में है, हर उस क्वेश्चन का यहां पे आपको डिटेल्ड सोल्यूशन मिलेगा। तो अगर अभी तक आपने क्लास 11th के मैथ्स के वीडियोस नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्लास 11th के मैथ्स के प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, आप उस पर क्लिक करिएगा और आपके सामने क्लास 11th की मैथ्स की प्लेलिस्ट खुल जाएगी। जो भी वीडियो नहीं देखी है उस वीडियो को जरूर देख लेना, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़िया सी बन जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। बस सेशन को स्टार्ट करने से पहले ये बात आप जानते हैं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है, यानी कि यहां पे दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद आपको बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए इसी पॉजिटिव नोट पे सेशन को स्टार्ट करेंगे और देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके exercise 3.2 में है और क्या मेथोडोलॉजी हम अपनाते हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो ये रहा आपके सामने सबसे पहला सवाल। क्वेश्चन कहता है find the values of other five trigonometric function in exercise 1 to 5। यानी कि इस पहले क्वेश्चन के पांच पार्ट्स हैं, हर पांच, हर पार्ट में आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू दी गई है और आपको बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यूज को फाइंड करना है। जैसे कि पहले सवाल को देखना, पहले सवाल में उन्होंने दिया है कि जो cos x है ये कितना है, ये माइनस वन बाई टू है। क्या दिया है उन्होंने? उन्होंने दिया है कि cos x जो है ये आपके पास माइनस वन बाई टू है। तो बाकी आपको फाइंड करना पड़ेगा, साइन वगैरह सब कुछ फाइंड करना है। उन्होंने आपको एंगल भी मेंशन करके दिया है कि आपका जो एंगल है वो कौन से क्वाड्रेंट में है, आपका जो एंगल है वो अभी थर्ड क्वाड्रेंट में है। तो सबसे पहले तो आप इसका आइडिया लगा लीजिए कि थर्ड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव। तो अगर मैं आपको इसका आइडिया दूं तो थर्ड क्वाड्रेंट जो होता है ना, वहां पे आपका सिर्फ टैन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी के चारों के चारों नेगेटिव होते हैं। मैंने तरीका सिखाया था ऑल स्टूडेंट्स टेक कॉफी, तो ऑल आया फर्स्ट क्वाड्रेंट में, स्टूडेंट्स आया सेकंड क्वाड्रेंट में, टेक आया थर्ड क्वाड्रेंट में। तो टेक बना है टी से, टी से बनता है टैन और टैन का दोस्त होता है कॉट, तो वो दोनों होते हैं पॉजिटिव, बाकी के चारों के चारों होते हैं नेगेटिव। तो थर्ड क्वाड्रेंट में हम इस बात को लिख लेते हैं कि थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास टैन और कॉट जो होते हैं सिर्फ और सिर्फ ये पॉजिटिव होते हैं, बाकी के जो चार रेशियोज हैं वो क्या हैं, वो आपके नेगेटिव है। तो इस बात को अपन थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे। चलिए, तो हमें तो सिर्फ कॉस दिया गया है, तो हमें कॉस की मदद से बाकी सब फाइंड करना है। चलो आ जाओ, देखो कॉस थर्ड क्वाड्रेंट में क्या है, नेगेटिव है ना, तो देखो उसके सामने क्या है, माइनस वन बाई टू है। अब कैसे सॉल्व करोगे सर, जरा ये बताओ। तो देखो बहुत सिंपल तरीका है, हम बोलेंगे कि आपका जो cos x है वो क्या है, वो माइनस वन बाई टू है। सही बात है। मैं बोलूंगा पल भर के लिए आप भूल जाइए कि वो माइनस वन बाई टू है, पल भर के लिए, थोड़े समय के लिए आप भूल जाइए कि वो माइनस है। क्या है, आप तो उसको प्लस कंसिडर कर लो, बस कंसिडर कर लो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि उसको मान लो, बस कंसिडर कर लो कि भैया अभी के लिए जस्ट फॉर सम टाइम आपका जो cos x है वो आपके पास वन बाई टू है। हम जानते हैं कि कॉस होता है परपेंडिकुलर, नहीं परपेंडिकुलर थोड़ी होता है सर, कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होता है कॉस सर? कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, बिल्कुल सही बात है सर, कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। यानी कि सर आपका जो बेस है वो वन हो गया, यानी कि सर आपका जो हाइपोटेनियस है वो आपके पास टू हो गया। क्या हम परपेंडिकुलर फाइंड कर सकते हैं? यस सर, कर सकते हो आप। तो परपेंडिकुलर फाइंड करने के लिए कौन सी थ्योरम लगाएंगे? P square plus B square is equal to H square लगा देते हैं। तो P की जगह हमने कितना पुट किया? अरे सर वो तो निकालना है। B की जगह हम कितना पुट करेंगे? वन पुट करेंगे, तो ये वन का होल स्क्वायर हो गया। हाइपोटेनियस की जगह कितना पुट करेंगे? टू पुट करेंगे, तो टू का होल स्क्वायर हो गया। इसको सॉल्व करते हैं, तो ये है पी स्क्वायर, वन का होल स्क्वायर करोगे तो क्या बनेगा? वन बनेगा। टू का होल स्क्वायर करोगे तो क्या बनेगा? फोर बनेगा। वन को उस तरफ भेज दो तो परपेंडिकुलर स्क्वायर हो गया फोर माइनस वन, यानी कि परपेंडिकुलर स्क्वायर हो गया आपके पास थ्री। अंडर रूट निकाल लीजिए तो परपेंडिकुलर कितना हो गया आपके पास? अंडर रूट थ्री हो गया। तो देखिए आपके पास बेस है, आपके पास हाइपोटेनियस है और आपके पास क्या है? परपेंडिकुलर है। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लो। क्या बना लो? एक राइट एंगल ट्रायंगल जो है आप बना लीजिए। चलिए एक राइट एंगल ट्रायंगल हम बनाएंगे। यहां पे कैसे बनाएंगे राइट एंगल ट्रायंगल? तो मान लो ऐसा करके आपने एक ट्रायंगल बनाया, इस ट्रायंगल में अंदर कौन सा एंगल था? अंदर एंगल था x। तो आप इस एंगल को कंसीडर करेंगे x। अगर ये रेफरेंस एंगल है तो ये है परपेंडिकुलर, ये है आपके पास बेस, ये है आपके पास हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर कितना है? परपेंडिकुलर है रूट थ्री, तो परपेंडिकुलर हो चुका है रूट थ्री। बेस कितना है? तो सर बेस है आपका देख लीजिए वन है, तो बेस है आपके पास वन। हाइपोटेनियस कितना है? तो हाइपोटेनियस आपके पास टू है, तो हाइपोटेनियस आपके पास टू है। ऐसा करके कुछ है। तो हम कॉस तो जानते हैं, हमें सबसे पहले यहां पे निकालना है, कॉस हो चुका है तो हम यहां पे निकालते हैं जरा साइन एक्स को। तो पहले तो एक बात बताओ कौन से क्वाड्रेंट में एंगल है? तो एंगल का क्वाड्रेंट है थर्ड। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है? नेगेटिव होता है, तो मैंने एक माइनस साइन लगा दिया। अच्छा साइन होता क्या है? तो सर साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो मैंने पुट कर दिया। परपेंडिकुलर कितना है? तो परपेंडिकुलर रूट थ्री है, हाइपोटेनियस कितना है? टू है, तो साइन एक्स जो है आ चुका है minus root three by two. हो गया सवाल।
कॉस तो फाइंड करना नहीं है, तो साइन तो कॉस नहीं करना, तो tan पे आ जाते हैं अपन। तो अगर आप tan x को फाइंड करना चाहते हैं तो tan x क्या होगा भाई, tan x होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट है तो थर्ड क्वाड्रेंट में तो tan पॉजिटिव होता है, तो उसको परपेंडिकुलर अपॉन बेस रहने देंगे। परपेंडिकुलर कितना है, तो परपेंडिकुलर रूट थ्री है, बेस कितना है तो बेस आपके पास वन है, तो आंसर आ चुका है रूट थ्री अपॉन वन। उसको फर्दर सॉल्व करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर रूट थ्री हो जाएगा। तो लो भाई साइन फाइंड कर दिया, टैन फाइंड कर दिया, अभी भी बाकी तीन रेशियो बचे हैं। कौन से रेशियो बचे हैं भाई, साइन का उल्टा होता है आपके पास कोसेक। अब कोसेक के लिए अलग से मेहनत थोड़ी करोगे, जो साइन निकाले हो उसका रेसिप्रोकल कर दो। तो साइन है minus root three by two, तो कोसेक हो जाएगा minus two by root three, simple reciprocal कर दिया। अब माइनस साइन को रेसिप्रोकल करने से मतलब तो है नहीं, माइनस तो माइनस रहेगा, तो माइनस को मैंने वहीं रहने दिया, रूट थ्री बाई टू का रेसिप्रोकल टू बाई रूट थ्री बन जाएगा। तो कोसेक के बाद चौथे नंबर पे आएंगे आप, आ, आ, क्या था आपके पास, आपके पास कॉस गिवन था, अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो कॉस एक्स जो था वो माइनस वन बाई टू था। तो कॉस का उल्टा होता है सेक एक्स, तो सेक एक्स कितना होगा, कॉस का उल्टा, यानी कि आपको कितना मिलेगा, आपको मिल जाएगा minus two. Last but not the least पांचवा रेशियो आपके टैन का उल्टा मिलेगा, जो कि आपको मिलेगा कॉट एक्स। कॉट एक्स मिलेगा टैन का उल्टा, टैन है रूट थ्री अपॉन वन या कह लो रूट थ्री, तो उसका उल्टा क्या होगा, उसका उल्टा जो है आपको वन अपॉन रूट थ्री मिल जाएगा। तो लीजिए आपके सामने सारे के सारे रेशियो है। जैसा कि आप जानते हैं कि थर्ड क्वाड्रेंट में सिर्फ टैन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, तो आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ टैन और सिर्फ और सिर्फ कॉट पॉजिटिव है, बाकी के सारे के सारे रेशियोज आपके नेगेटिव है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आप इस स्ट्रेटेजी को अपनाया करिए, हमेशा आपके मार्क्स कंप्लीट आएंगे। मैंने यहां पे जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप लगाया है वो ये है कि मैं पल भर के लिए भूल गया कि यहां पे माइनस है, भूल गया मैं पल भर के लिए कि माइनस है, और मैंने सोचा कि यार मान लो वन बाई टू है, जिससे मैं परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस कैलकुलेट कर पाऊं। एक बार जब परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस कैलकुलेट हो गया फिर तो बहुत कहानी थी बहुत आसान। हमने सारे रेशियोज निकाले, उनकी वैल्यूज वगैरह पुट कर दी, बस हमने इतना ध्यान रखा कि कौन कहां पे नेगेटिव कौन कहां पे पॉजिटिव, उस हिसाब से करा, क्वेश्चन हो गया। हमेशा इस टाइप को क्वेश्चन को ऐसे ही करना, कभी भी आप सिली मिस्टेक में नहीं फंसते हैं, क्योंकि मेन खेल होता है दो रेशियोज निकालना, बाकी रेशियो तो खुद ब खुद निकल आते हैं। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो गया खत्म। अभी आ गए अपन सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वेश्चन पे। तो सेकंड क्वेश्चन पे गिवन है कि आपका जो साइन x है वो थ्री बाई फाइव है, आपका जो x है वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। तो चलो जरा डिस्कशन कर लेते हैं। तो हम यहां पे लिखेंगे, सबसे पहले जो गिवन है उसी को लिखते हैं कि हमारे पास जो साइन x है वो कितना है, वो हमारे पास थ्री बाई फाइव है। हमारा जो एंगल है वो कहां पे है, वो हमारे पास सेकंड क्वाड्रेंट में है। तो हमारे पास साइन x थ्री बाई फाइव है, हमारे पास एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में है। अब सेकंड क्वाड्रेंट के बारे में जरा जान लो भैया, सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव। तो सेकंड क्वाड्रेंट में आपका साइन और उसका उल्टा कोसेक जो होता है वो पॉजिटिव होता है। उसके अलावा बाकी के चारों रेशियोज क्या होते हैं, वो यहाँ पे आपके नेगेटिव होते हैं। इस बात को अपन जरा ध्यान रख लेंगे, ठीक है। अब ये कैसे याद रखते हैं, तो ऑल स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आया सेकंड में, स्टूडेंट्स बना है एस से, तो एस से साइन, उसका उल्टा कोसेक, वो दोनों पॉजिटिव, बाकी के चारों के चारों नेगेटिव, ठीक है। तो बस इतना अपन ने ध्यान रखा। अब क्या करेंगे जरा यहाँ पे, तो सुनिए, हम बोलेंगे अच्छा देखो अभी तो साइन के सामने नेगेटिव वगैरह भी नहीं है, तो भूलने का कॉन्सेप्ट भी गया कि तुम भूल जाओ वगैरह, वो तो बात ही खत्म हो गई। साइन होता क्या है, तो सर साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो यहां पे जो परपेंडिकुलर है आपको वो 3 मिल जाएगा, जो हाइपोटेनियस है वो आपको 5 मिल जाएगा। बस आप लगा देंगे पाइथागोरस थ्योरम। तो according to Pythagoras theorem perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। परपेंडिकुलर आपके पास 3 है तो 3 का स्क्वायर, बेस आपके पास अननोन है, हाइपोटेनियस आपके पास 5 है। सॉल्व करते हैं तो 3 का स्क्वायर आपको मिला 9, हाइपोटेनियस अपनी जगह नहीं, हाइपोटेनियस नहीं है, बेस है, बेस अपनी जगह पे रहेगा, 5 स्क्वायर मिलेगा 25, 9 को आपने उस तरफ सेंड कर दिया तो बेस स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी 25 माइनस 9। 25 में से 9 घटाओगे आपको 16 मिलेगा, यानी बेस स्क्वायर जो है आपको 16 मिलेगा, यानी कि बेस की जो वैल्यू है अंडर रूट 16, जो कि आपको कितनी मिलेगी, जो कि आपको यहाँ पे 4 मिलेगी। तो यहाँ पे जो है आपने बेस कैलकुलेट कर लिया। तो लीजिए, परपेंडिकुलर है, बेस है, हाइपोटेनियस है, परपेंडिकुलर है, बेस है और हाइपोटेनियस है, तो बना देते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। एंगल तो अपने पास एक्स है, तो हम यहाँ पे बनाएंगे राइट एंगल ट्रायंगल। इसमें ये एंगल x हो गया, ये हमारे पास परपेंडिकुलर, ये हमारे पास बेस, ये हमारे पास हाइपोटेनियस। जरा बताओ परपेंडिकुलर कितना है भाई, परपेंडिकुलर तो 3 है, तो परपेंडिकुलर 3 हो गया। जरा बताइए बेस कितना है, तो सर बेस तो 4 हो गया। और जरा बताइए हाइपोटेनियस कितना है, तो सर वो 5 हो गया। आपको ये गिवन था कि एंगल आपके सेकंड क्वाड्रेंट में है और आपको ये गिवन था कि आपका जो साइन एक्स है वो आपके पास 3/5 है। तो हमें शुरुआत कहां से करनी पड़ेगी, तो हमें शुरुआत करनी पड़ेगी कॉस से। तो सबसे पहले जरा हम कॉस एक्स को फाइंड कर लेते हैं। कॉस एक्स होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, लेकिन हम तो सेकंड क्वाड्रेंट की बात करते हैं। भैया सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन और कोसेक जो होता है पॉजिटिव होता है, बाकी सब नेगेटिव होता है। इसका मतलब यहां पे एक नेगेटिव साइन भी लगना तो बनता है। अब देखो जरा बेस कितना है, तो बेस है आपके पास वो देखो 4 है, और हाइपोटेनियस कितना है वो 5 है, तो आंसर कितना आ गया, माइनस फोर अपॉन फाइव आ गया। तो साइन तो पहले से दिया था, कॉस आपने फाइंड कर लिया, तो बस अब एक और tan और फाइंड कर लीजिए। tan x आपके पास होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। पर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जो tan होता है आपके सेकंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि वो नेगेटिव होता है तो एक नेगेटिव साइन लगना यहां पे बनता है। अब परपेंडिकुलर देखो जरा कितना है, तो परपेंडिकुलर 3 है और बेस देखिए जरा कितना है, तो फोर है, तो आंसर बनेगा माइनस थ्री अपॉन फोर। तो साइन कॉस टेन हो गया। अब आते हैं जरा साइन के उल्टे दोस्त यानी कि कोसेक पे। तो कोसेक कुछ नहीं, साइन का रेसिप्रोकल होगा। भैया साइन थ्री बाई फाइव है तो इसका रेसिप्रोकल आपको फाइव बाई थ्री मिल गया। तो sine cosec tan, sine cos tan cosec, अब निकाल लीजिए सेक। सेक जो होगा आपके कॉस का रेसिप्रोकल होगा, कॉस है माइनस फोर अपॉन फाइव, तो सेक जो होगा वो होगा minus five upon four. Reciprocal लेना है, नेगेटिव साइन को अपनी जगह रहने देना है। लास्ट में tan का रेसिप्रोकल होता है कॉट, तो कॉट आपको मिल जाएगा कितना, वो है माइनस थ्री अपॉन फोर, तो इसका रेसिप्रोकल आपको मिल जाएगा माइनस फोर अपॉन थ्री। और इस तरीके से आपने सारे ही रेशियो जो है निकाल दिए हैं। कितना आसान क्वेश्चन था, है ना। तो सिंपल अप्रोच अपनाना है, है ना, बहुत आसान तरीका है। वो फर्स्ट वाले क्वेश्चन में नेगेटिव था तो मैंने बोला था नेगेटिव भूल के आप तो पीबीएच निकाल लो। हमेशा याद रखो कि हमारा मेन मोटिव है कि हमारे पास पीबीएच आ जाए। पीबीएच मतलब परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस आ जाए। एक बार जब पीबीएच आ जाएगा फिर तो अपन किसी भी क्वेश्चन को एकदम हल्के में सॉल्व कर देंगे, ठीक है। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, लग रहा है जरूरत तो, वैसे तो आपको समझ में आ गया होगा, फिर तो आप खुद से भी कर सकते हैं। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट हुआ ये। अभी फर्स्ट क्वेश्चन के थर्ड पार्ट पे बात कर लेते हैं। भैया यहां पे क्या दिया गया है, तो यहां पे दिया गया है कि जो आपका कॉट एक्स है वो कितना है, वो आपके पास थ्री बाय फोर है। और फिर आपको दिया गया है कि आपका जो एक्स है वो लाई करता है आपके थर्ड क्वाड्रेंट में, यानी कि वापस से थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच गए अपन। तो डायरेक्ट बात कर लेता हूं मैं, क्योंकि एक बार बता चुका हूं। तो थर्ड क्वाड्रेंट में आपका जो टैन होता है और आपका जो कॉट होता है सिर्फ वही पॉजिटिव होते हैं, इसके अलावा बाकी के जो चारों रेशियोज होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके नेगेटिव होते हैं। ये इंफॉर्मेशन आप जानते हैं, ठीक है। चलिए तो ये दोनों पॉजिटिव, बाकी के चारों के चारों क्या नेगेटिव। तो कॉट एक्स आपको गिवन है, देखिए कॉट पॉजिटिव है थर्ड में, इसीलिए वो पॉजिटिव थ्री बाई फोर आपको मिला है। तो आप जानते हैं कि कॉट एक्स जो है वो है थ्री बाई फोर। अच्छा कॉट होता क्या है भैया, कॉट होता क्या है, तो कॉट होता है सर, कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यही होता है ना कॉट। हाँ सर, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है। तो कंपेयर करोगे तो यहां पे आपका बेस कितना हो जाएगा, तो कंपेयर करने पे आपका बेस जो है आपको थ्री मिलेगा, आपका जो परपेंडिकुलर है वो कितना मिलेगा, वो आपको फोर मिलेगा। सिंपल कंपैरिजन किया, बेस कितना मिला थ्री, परपेंडिकुलर कितना मिला फोर। कोई परेशानी तो नहीं? नहीं। हाइपोटेनियस निकालने क्या, चलो आ जाओ। तो अपन लिखेंगे परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। परपेंडिकुलर कितना है, फोर है, तो ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर, ये हो जाएगा आपके पास थ्री का whole square is equal to h square. Solve करते हैं, फोर स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री स्क्वायर नाइन, और ये क्या है, ये एच स्क्वायर है। सिक्सटीन प्लस नाइन आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव बराबर एच स्क्वायर। अब दोनों तरफ अंडर रूट ले लीजिए, तो भैया आपका एच स्क्वायर जो है वो ट्वेंटी फाइव है, अंडर रूट ले लोगे तो एच जो है अंडर रूट 25 मिलेगा। अंडर रूट 25 आपको दे देगा 5, यानी कि हाइपोटेनियस कितना आ गया, 5 आ गया। लो पहले से बेस था, पहले से परपेंडिकुलर था, हाइपोटेनियस भी आपने अलग निकाल लिया है। तो बस एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दीजिए, ऐसा आप बना देंगे एक राइट एंगल ट्रायंगल। ये आपका एंगल एक्स हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, ये बेस हो गया, ये हाइपोटेनियस हो गया। परपेंडिकुलर देख लो जरा, परपेंडिकुलर 4 है भाई, बेस कितना है तो बेस आपके पास 3 है, तो यहां पे 3 कर दीजिए। और हाइपोटेनियस कितना है तो हाइपोटेनियस आपके पास 5 है, तो इस हाइपोटेनियस को यहां पे आप 5 कर दीजिए। तो क्या क्या था शुरुआत में, तो एंगल था आपके पास थर्ड क्वाड्रेंट में, और आपको क्या गिवन था, आपको गिवन था कॉट एक्स, की कॉट एक्स जो है आपके पास है थ्री बाई फोर। ठीक है, चलिए तो एक एक करके बाकी रेशियोज को हम फाइंड कर लेते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे साइन एक्स से। तो क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में हो, थर्ड क्वाड्रेंट में आपका सिर्फ और सिर्फ टैन और कॉट जो होता है पॉजिटिव होता है, उसके अलावा बाकी चारों रेशियोज जो होते हैं वो आपके नेगेटिव होते हैं। तो साइन कायदे से होता है नेगेटिव थर्ड क्वाड्रेंट में, तो एक माइनस का साइन आ गया, और साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। वहां पे देखिए परपेंडिकुलर 4 है, हाइपोटेनियस 5 है, तो ये बनेगा माइनस फोर अपॉन फाइव, बात खत्म। वहीं पे अगर आप निकालना चाहते हैं कॉस एक्स को, तो cos x again third quadrant है तो नेगेटिव होगा और होगा बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस कितना है आपके पास, तो बेस जो है आपके पास 3 है, तो ये हो गया माइनस थ्री, हाइपोटेनियस 5 है तो माइनस थ्री अपॉन फाइव। अच्छा, अब आप निकालना चाहते हो तीसरे नंबर पे कॉट नहीं tan x। अब देखो tan x निकालने के लिए मेहनत मत करना, क्योंकि कॉट एक्स उन्होंने दिया है थ्री बाई फोर, tan होता है रेसिप्रोकल, तो tan में हम लिख देंगे कि ये हो जाएगा थ्री बाई फोर का रेसिप्रोकल फोर बाई थ्री। बस भाई तीन हो गए, दो और, तो दो और कौन से बचे हैं, तो साइन का उल्टा कौन होता है भाई, साइन का उल्टा जो होता है वो होता है आपके पास कोसेक। तो साइन है माइनस फोर बाई फाइव, माइनस अपनी जगह रहेगा, वो बन जाएगा फाइव बाई फोर, बात खत्म। एंड लास्ट पांचवें नंबर पे अगर मैं बात करूं तो कॉस है माइनस थ्री बाई फाइव, उसका जो रेसिप्रोकल होगा सेक होगा, माइनस अपनी जगह रहेगा, आंसर बनेगा आपके सामने फाइव बाई थ्री। इस तरीके से आपने सारे के सारे रेशियोज जो हैं फाइंड कर दिए हैं। आप देख सकते हैं क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट था, सिर्फ कॉट और टैन जो है पॉजिटिव है, बाकी के चारों के चारों रेशियो जो है आपके नेगेटिव है। फटाफट यहां से शुरुआत करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। थर्ड पार्ट को तो हमने खत्म कर दिया। वैसे अगर आपको समझ में आ गया होगा तो ये क्वेश्चन तो आप खुद से भी कर सकते हैं। चलिए, पर हम क्योंकि सोल्यूशन कर रहे हैं तो सारे क्वेश्चन करेंगे। तो थर्ड क्वेश्चन को खत्म किया, अभी आते हैं अपन फोर्थ क्वेश्चन पे। भैया फोर्थ क्वेश्चन में हमको गिवन है sec x is equals to thirteen by five, जहां पे हमारा x लाई करता है फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ध्यान से देखिएगा, हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे हम हम ये बोलेंगे कि हमारा सबसे पहले sec x क्या है, तो sec x है हमारे पास थर्टीन अपॉन फाइव। हमारा पास एंगल कहाँ है भाई, तो एंगल है हमारे पास फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो एंगल जब फोर्थ क्वाड्रेंट में होता है तो all students take coffee, coffee आता है फोर्थ क्वाड्रेंट में, कॉफी बनता है सी से, सी से बनता है कॉस और कॉस का उल्टा होता है सेक, वो दोनों होते हैं पॉजिटिव। यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में आपके पास कॉस और सेक जो होते हैं वो पॉजिटिव होते हैं, बाकी के जो चारों रेशियोज होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके नेगेटिव होते हैं। जबरदस्त। तो चलिए आ जाते हैं हम परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस की तलाश में। तो भैया सेक एक्स जो है हमारे पास थर्टीन अपॉन फाइव है। तो आपको मालूम होना चाहिए सेक एक्स होता क्या है। तो सेक एक्स होता है हाइपोटेनियस अपॉन क्या, अपॉन बेस, यही होता है ना भाई। कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो उसका उल्टा सेक जो होगा हाइपोटेनियस अपॉन बेस होगा। यानी कि यहां पे जो हाइपोटेनियस है वो 13 आ जाएगा, यहां पे जो बेस है आपके पास 5 आ जाएगा। अब पाइथागोरस थ्योरम आप जानते हैं, आप बोलेंगे p square plus b square बराबर एच स्क्वायर। तो p कितना है, p है, p तो मालूम नहीं, वही निकालना है। बेस तो गिवन है ना, बेस आपके पास 5 का होल स्क्वायर, हाइपोटेनियस कितना है 13 है, तो यहां पे 13 का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करोगे तो ये p square, 5 का स्क्वायर बनेगा 25, 13 का स्क्वायर बनेगा 169। आप 25 को उस तरफ भेज दीजिए तो ये होगा 169 माइनस 25। तो 169 में से 25 को आप सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, आपको 144 मिलेगा। तो आप कह सकते हैं कि आपका जो p square है वो कितना है, वो 144 है। यानी कि जो p है वो कितना है, वो अंडर रूट ऑफ 144 है, जो कि कितना होता है, जो कि आपके पास 12 होता है। तो यहां पे परपेंडिकुलर मिल गया, ऑलरेडी बेस और हाइपोटेनियस आपके पास था। तो बस एक ट्रायंगल को हम क्रिएट करेंगे और उस ट्रायंगल में हम इस एंगल को रेफरेंस एंगल बोलेंगे। ये हमारे पास परपेंडिकुलर, ये हमारे पास बेस, ये हमारे पास हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर है 12, बेस है 5, हाइपोटेनियस है 13। ये हो गया 12, ये हो गया 5 और ये हो गया आपके पास 13। जबरदस्त। एंगल कौन से क्वाड्रेंट में था? तो एंगल फोर्थ क्वाड्रेंट में था। क्या गिवन था? तो भैया हमको सेक गिवन था। सेक एक्स कितना गिवन था? तो सेक एक्स गिवन था हमको 13/5। अब क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में है हम, तो हम जानते हैं कि फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारे पास सिर्फ सेक और कॉस जो होता है वो पॉजिटिव होता है। इसके अलावा जो चारों रेशियोज होते हैं वो क्या होते हैं, वो जो है हमारे पास नेगेटिव होते हैं। तो चलिए बाकी रेशियोज को फाइंड करें हम। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम साइन एक्स से। अब क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट की बात चली है तो नेगेटिव का साइन लगा दिया। साइन होता क्या है? तो साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो देख लो जरा, परपेंडिकुलर माइनस बाहर रहेगा, 12 आ गया, हाइपोटेनियस कितना है 13 है, तो ये बनेगा माइनस ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। हो गई बात खत्म। तो साइन हो गया। अब आपको कॉस एक्स फाइंड करना है तो उसके लिए परेशान नहीं होना है भाई। सेक एक्स गिवन है थर्टीन अपॉन फाइव, इसका रेसिप्रोकल कर दो तो आंसर कितना आ जाएगा, फाइव अपॉन थर्टीन आ जाएगा और पॉजिटिव आएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में हो।
साइन कॉस के बाद आप यहाँ पे जरा tan फाइंड कर लीजिए। Tan होता है, अब क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में हो तो नेगेटिव तो होगा। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में भी tan होगा क्या, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होगा। भाई परपेंडिकुलर कितना है, तो परपेंडिकुलर 12 है और बेस कितना है, तो बेस आपके पास जो है भाई 5 है, तो माइनस ट्वेल्व अपॉन फाइव आंसर बनेगा। साइन कॉस tan, अब इसके उल्टे देखिए, साइन का जो उल्टा होता है वो होता है कोसेक एक्स, तो कोसेक एक्स साइन का उल्टा, नेगेटिव अपनी जगह पे रहेगा, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन का रेसिप्रोकल बनेगा थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, बात खत्म। अब देखो sine cos tan cosec, sec find करने का मतलब है नहीं, है अपने पास, पर हाँ tan का उल्टा जो है वो कॉट अपन फाइंड कर सकते हैं, और कॉट जो होगा वो tan का उल्टा होगा। Tan है माइनस ट्वेल्व अपॉन फाइव, माइनस अपनी जगह पे रहेगा, वो बन जाएगा आपके पास फाइव अपॉन ट्वेल्व। और इस तरीके से हमने बाकी बचे पाँच रेशियोज जो हैं वापस से निकाल दिए हैं। तो चलिए यहां से स्क्रीनशॉट ले लीजिए सारी चीजों का, कुछ भी मत छोड़िए। और अगर इसका स्क्रीनशॉट ले ही लिया है तो जरा आप यहां पे आके इस चीज का भी स्क्रीनशॉट ले ही लीजिए। तो यहां पे हमने क्वेश्चन नंबर वन का चारों के चारों पार्ट करे हैं, पर एक और पार्ट बचा है सर, हमारे पास फिफ्थ पार्ट बचा है। तो फिफ्थ पार्ट कुछ ऐसा है सर कि हमारे पास जो tan x है वो माइनस फाइव पॉइंट ट्वेल्व है और वहां पे हमारा जो x है वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। चलो आ जाओ इसको सॉल्व कर लेते हैं। हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि सबसे पहले हमारा जो tan x है वो क्या है, वो हमारे पास माइनस फाइव अपॉन ट्वेल्व है। ठीक है, एंगल के बारे में बात कर लेते हैं। तो एंगल जो है हमारे पास सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। जब सेकेंड क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो वहां पे सिर्फ साइन और कोसेक जो है वो दोनों पॉजिटिव रहते हैं, बाकी के जो चारों रेशियोज रहते हैं वो क्या रहते हैं, वो आपके रहते हैं नेगेटिव। ठीक है, ये हम जानते हैं, पर फिर भी हमें तो बाकी फाइंड करना है। तो यहां पे हमने देखा कि हमारे पास जो tan x है वो हमारे पास कितना है, माइनस फाइव अपॉन ट्वेल्व है। अब PBH perpendicular base hypotenuse निकालना है, उसके लिए तो इस नेगेटिव को भूलना पड़ेगा। तो हम बोलेंगे कि अभी कुछ पलों के लिए आप मान लीजिए कि जो tan x है वो फाइव अपॉन ट्वेल्व है, यानी कि ये हो गया आपके पास परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, तो परपेंडिकुलर हो गया यहां पे आपके पास पांच और बेस हो गया यहां पे आपके पास ट्वेल्व। अब जानते हैं आप पाइथागोरस थ्योरम लगेगा। पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से जब आप परपेंडिकुलर स्क्वायर और जब आप बेस स्क्वायर करते हैं तो आपको हाइपोटेनियस स्क्वायर मिलते हैं। भाई परपेंडिकुलर पांच है तो यहां पे पांच का होल स्क्वायर होगा, बेस आपके पास ट्वेल्व है तो यहां पे ट्वेल्व का होल स्क्वायर होगा, हाइपोटेनियस स्क्वायर आपको कैलकुलेट करना है। फाइव का स्क्वायर जो है आपको ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर जो है वन फोर्टी फोर मिल जाएगा और इस तरफ एच स्क्वायर है। इसको और सॉल्व कर लेते हैं। ट्वेंटी फाइव प्लस वन फोर्टी फोर जो है वो होता है one hundred and sixty nine and this is equal to what, this is equal to h square. इसको थोड़ा सा रीअरेंज करा आपने तो आप लिखेंगे एच स्क्वायर बराबर वन हंड्रेड यानी कि h की जो वैल्यू आएगी वो आएगी अंडर रूट ऑफ 169। भाई अंडर रूट ऑफ 169 होता है आपके पास 13, यानी कि हाइपोटेनियस जो है आपके पास आ चुका है 13। बस बात खत्म हो गई। PBH हमने तीनों निकाल लिया है। तो चलिए यहां पे एक ट्रायंगल बना लेते हैं। लो भाई हमने एक ट्रायंगल बना लिया। इस ट्रायंगल में अगर हम इसको कंसिडर कर ले रेफरेंस एंगल, तो ये है परपेंडिकुलर, ये तो 90 है ही, ये बेस है, ये हाइपोटेनियस है। परपेंडिकुलर देख लो जरा, 5 बेस है 12, परपेंडिकुलर है 5, बेस है आपके पास 12 और हाइपोटेनियस आपके पास है 13। एंगल कौन से क्वाड्रेंट में था भाई? तो एंगल जो था आपके पास सेकंड क्वाड्रेंट में था, तो लिख दो यहां पे एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में था। अब क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में है, यानी कि जो साइन है और जो कोसेक है वो तो रहेगा आपके पास पॉजिटिव, लेकिन बाकी के जो चारों रेशियोज हैं वो क्या बन जाएंगे, वो बन जाएंगे आपके पास नेगेटिव, ठीक है ना। चलो, और कौन सी वैल्यू आपको दी गई थी? तो आपको यहां पे वैल्यू दी गई थी tan x की। देखिए tan x क्या है, नेगेटिव है, तो मिल भी रहा है नेगेटिव, तो यहां पे लिख देते हैं कि tan x जो है हमको गिवन थी माइनस फाइव बाई ट्वेल्व। बहुत बढ़िया। चलो एक एक करके बाकी रेशियोज अपन निकालते हैं। शुरुआत कहां से करेंगे? शुरुआत करेंगे सबसे पहले साइन x से। तो कौन सा क्वाड्रेंट है भाई? सेकंड क्वाड्रेंट है, तो साइन तो पॉजिटिव रहेगा, बात ही खत्म। साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। देखो जरा, परपेंडिकुलर 5 है, हाइपोटेनियस 13 है, तो ये फाइव अपॉन थर्टीन हो गया। साइन के बाद आप बात करेंगे कॉस x की। तो कॉस x होता है आपके पास, पहली बात क्वाड्रेंट सेकंड है, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, तो यहां पे आप बेस अपॉन हाइपोटेनियस तो लिखेंगे जो कि कॉस का फॉर्मूला है, पर एक नेगेटिव साइन लगाएंगे। भाई बेस माइनस ट्वेल्व है, हाइपोटेनियस थर्टीन है, बेस मतलब ट्वेल्व है, हाइपोटेनियस थर्टीन है, माइनस तो पहले से लगा था, आंसर बन जाएगा माइनस ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। लास्ट में आ जाते हैं, साइन कॉस हो गया, टेन तो निकालने की जरूरत है नहीं, उन्होंने दिया था। साइन का उल्टा निकाल लेते हैं जरा, आपको कोसेक निकालना है, तो कोसेक कैसे निकालोगे? साइन का रेसिप्रोकल कर दो, आंसर आपके पास थर्टीन अपॉन फाइव आ जाएगा। फाइनली कॉस का रेसिप्रोकल निकालना है तो आपको सेक निकालना है, तो कॉस का रेसिप्रोकल कर दीजिए, माइनस अपनी जगह रहेगा, आंसर थर्टीन अपॉन ट्वेल्व आ जाएगा। एंड लास्ट में इधर देख लो जरा, टेन का उल्टा होता है कॉट, तो कॉट निकालना है आपको, तो माइनस अपनी जगह रहेगा और ये ट्वेल्व अपॉन फाइव हो जाएगा। और इस तरीके से अपना जो पहला क्वेश्चन है उसके पांचों के पांचों पार्ट्स अपन ने कर दिए। फटाफट यहां से स्क्रीनशॉट लेना चालू कर दो, सारी चीजों को यहां से लिखो, ठीक है। इसको लिखने के बाद जरा यहां पे आके इन सारी चीजों को भी लिख ही डालो। तो चलिए, तो यहां पे फर्स्ट क्वेश्चन तो अपन ने कर दिया है खत्म, लेकिन यहां पे एक्सरसाइज खत्म नहीं होती है। फर्स्ट क्वेश्चन के बाद अगले क्वेश्चन पे अपन आते हैं और अगला क्वेश्चन अपने पास ये है, शायद ये सिक्स्थ क्वेश्चन है, ठीक है, आपके एक्सरसाइज का। सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है आपको फाइंड करनी है वैल्यू साइन ऑफ 765 डिग्री। सर हमने तो आज तक sine of acute angle find किया है, सर आज एक्यूट नहीं है, अंदर 765 डिग्री है, अब कैसे फाइंड करोगे इसको, जरा आप इसको समझाओ।
तो देखो दादा, ये जो साइन 765 है ना, हमें इस पे थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। किस टाइप की सर रिसर्च करनी पड़ेगी वो देखिए। हम लिखेंगे कि ये है हमारे पास साइन और अंदर है 765 डिग्रीज। अच्छी बात है सर। ये जो साइन 765 है, मैं इसको लिखूंगा 720। क्या लिखूंगा मैं इसको? मैं इसको लिखूंगा 720। 720 ही मैंने क्यों लिखा, इसका कारण है, इसका कारण ये है कि जब 360 में आप 2 मल्टीप्लाई करते हो ना तो आपको मिलता है 720। एंड आप जानते हैं कि 360 जो होता है एक रेवोल्यूशन होता है, तो उसमें दो मल्टीप्लाई करना बेसिकली दो रेवोल्यूशन मल्टीप्लाई करना होता है, और एक बार गोल घूमना या दो बार गोल घूमने से फर्क पड़ता नहीं है, तो उन सब कारणों से मैंने ऐसा लिखा। तो ये 720 लिखूंगा और ये लिख दूंगा मैं 45। इनफैक्ट इन दोनों को ऐड करोगे तो 765 बन जाएगा। अब आगे देखना, ये जो 720 है मैं इसको लिखूंगा 360 डिग्री मल्टीप्लाइडेड बाय 2 प्लस 45 डिग्री। क्या लिखूंगा? 360 डिग्री मल्टीप्लाइडेड बाय 2 प्लस 45 डिग्री। अब एक बात बताओ मुझे, 360 डिग्री क्या होता है? तो सर 360 डिग्री होता है 2 पाई। 360 डिग्री क्या होता है? 360 डिग्री होता है 2 पाई। अच्छा, 45 डिग्री क्या होता है? तो सर 45 डिग्री को थीटा मान लो, 45 डिग्री को क्या मान लो? थीटा मान लो। तो हम क्या बोलेंगे? हम ये बोलेंगे कि ये हो जाएगा साइन और अंदर क्या हो जाएगा? अंदर हो जाएगा ये रहा 2 पाई इंटू टू, तो ये हो गया 2 पाई मल्टीप्लाइडेड बाय 2 और यहां पे क्या है 45 की जगह थीटा है, तो यहां पे हमने थीटा को रख दिया। परेशानी तो नहीं, 360 को मैंने 2 पाई बोला तो एक रिवॉल्यूशन यानी कि 360 रेडियन में वो होता है 2 पाई, तो अपन बोल सकते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार से बन गया। अब क्या, तो सर इसको ऐसा लिख दीजिए, कैसा लिख दे भाई, इसको ऐसा लिख दीजिए सर, इसको ऐसा लिख दो 2 इंटू टू एन पाई। याद है आप क्या लिखा करते थे इसको, two n pi plus theta, अगर आपको कभी भी याद होगा तो। जहां पे ये जो एन की वैल्यू है ना, यहां पे मालूम है एन की वैल्यू कितनी है, यहां पे 2 है। अच्छा ऐसे एन की वैल्यू क्यों 2 क्यों सर, एन की वैल्यू तो देखो जरा, अगर यहां पे एन की वैल्यू 2 रख दोगे तो टू टू जा फोर पाई बनेगा, और ये भी क्या है टू टू जा फोर पाई है। जब यहां पे 2 पाई और 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, 4 पाई ही बनेगा ना। तो इसीलिए मैंने जानबूझ के क्या किया है, इसीलिए मैंने जानबूझ के यहां पे मैंने इसको क्या लिख दिया है, मैंने इसको लिख दिया है two n pi plus theta, क्योंकि टू एन पाई में मेरा एन जो है 2 है। क्या आपको मालूम है sine two n pi plus theta क्या होता है? सर आपने हमें पढ़ाया था कि sine two n pi plus theta जो होता है सर वो होता है हमारे पास साइन थीटा। क्या होता है वो सर? वो होता है हमारे पास साइन थीटा। और सर थीटा कितना है? सर थीटा तो 45 डिग्री है, तो आप यहां पे क्या प्लेस कर देंगे, आप यहां पे प्लेस कर देंगे साइन ऑफ 45 डिग्री। भाई साइन ऑफ 45 डिग्री कितना होता है सर, वन बाई रूट टू होता है, तो आपका आंसर जो है वन बाई रूट टू आ चुका है। तो बेसिकली आपने कुछ नहीं किया है, आपने यहां पे इस फॉर्मूले का यूज किया है। और ये फॉर्मूला बनाया कैसे वो भी समझने की जरूरत है। आपने 360 को 2 पाई बोला, ये 4 पाई हो गया, और 4 पाई को आपने 2 एन पाई लिखा, जहां पे एन कितना है, जहां पे आपका एन 2 है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर देंगे। चलिए, तो इस सिक्स्थ क्वेश्चन तो अपना निपट गया। अब इस सिक्स्थ क्वेश्चन के बाद आ जाओ इस क्वेश्चन पे जो कि है सेवेंथ क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन में है कॉसेक और अंदर है minus one four one जीरो। देखना, पहली बात तो ये, यहाँ पे आपको एक प्रॉपर्टी मालूम होनी चाहिए कोसेक की, कि कोसेक में अगर माइनस थीटा होता है तो माइनस बाहर निकल जाता है और अंदर बचता है कोसेक थीटा। अंदर क्या बचता है? Cosec theta. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है भैया। थीटा कितना है? थीटा 1410 है, तो ये हो जाएगा माइनस कोसेक और फिर क्या हो जाएगा 1410 डिग्री। अब बात यह आती है कि सर इस 1410 डिग्री को कैसे सॉल्व करोगे? तो देखो जरा, बहुत आसानी से सॉल्व करेंगे हम। हम लिखेंगे कि आप माइनस को बाहर रहने दीजिए, ये जो 1410 डिग्री है आप इसको लिखिए 1440 डिग्री माइनस 30 डिग्री। क्या लिखिए आप? 1440 डिग्री माइनस 30 डिग्री। अच्छा सर इसको ऐसा ही क्यों लिखा, बहुत बड़ी बात है ये। तो मैंने इसको ऐसा इसलिए लिखा है कि जब आप 360 को बेसिकली 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको 1440 मिलता है। ये सारी चीजें मैं आपको डिस्कस कर चुका हूं, पहले ही मल्टीप्लाई वगैरह करके दिखा चुका हूं। और 360 एक रेवोल्यूशन होता है तो 4 में मल्टीप्लाई करना यानी कि 4 रेवोल्यूशन काटना। तो हम लिखेंगे कि ये हो गया माइनस कोसेक और ये क्या हो गया 1440 को लिख देंगे हम 360 degree multiplied by 4 minus 30 degree. क्या लिख देंगे? 360 degree multiplied by 4 minus 30 degree. अब देखिएगा जरा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पे आप 360 डिग्री को क्या कंसिडर कर सकते हैं सर? 2 पाई कंसिडर कर सकते हैं, तो कर लीजिए 2 पाई कंसिडर। तो ये हो जाएगा माइनस कोसेक, अंदर हो जाएगा 2 पाई मल्टीप्लाइडेड बाय 4 और इसको रहने दो अभी के लिए माइनस थर्टी डिग्री। वैसे तो एक चीज रेडियन में दूसरी चीज डिग्री में नहीं होनी चाहिए, तो आप ऐसा करो 30 डिग्री का रेडियन मेजरमेंट आपको मालूम है क्या होता है सर? पाई बाय सिक्स होता है। तो यहां पे आप प्लेस कर ही दो कितना, पाई बाय सिक्स, जिससे कहीं पे गड़बड़ ना हो। सॉल्व करोगे इसको तो ये माइनस रहेगा, ये कोसेक रहेगा, फोर टू जा ये कितना होता है एट पाई होता है, eight pi minus pi by six, ये कुछ इस तरीके से बन गया। सर अब कैसे सॉल्व करोगे? अब तो हमें मालूम ही नहीं है, तो तरीका सीख लो भाई, और आसान काम है। यहाँ पे इसको पहले अगले पेज पे लिखते हैं, आप तरीका सीखते जाइए। हम लिखेंगे कि माइनस बाहर रहने दीजिए, ये कोसेक अंदर रहेगा, ये रहेगा eight pi minus pi by six. क्या रहेगा? Eight pi minus pi by six. मतलब समझिएगा, एट पाई का मतलब आप समझते हैं, एट पाई का मतलब है ये होता है जीरो। भैया एट पाई का मतलब है even multiple of pi. Eight pi क्या है? Even multiple of pi. Even multiple of pi इस वाले एक्सेस पे आते हैं जीरो, टू पाई, फोर पाई, तो ये है आपके पास कौन? एट पाई। तो बेसिकली आपने चार चक्कर काटे हैं, एक, दो, फिर तीन और फिर तीन के एक चक्कर हो गया, दो चक्कर, तीन चक्कर, और फिर इसके बाद चौथा चक्कर काटने पे आप कहां पे पहुंचे हैं? आप पहुंचे हैं एट पाई पे। चार चक्कर काटने के बाद आप एट पाई पे पहुंचे। इसको ऐसा भी समझ सकते हैं आप कि जब आप टू पाई में चार मल्टीप्लाई करते हैं तब आप पहुंचते हैं एट पाई पे। टू पाई होता है एक रेवोल्यूशन, तो चार से मल्टीप्लाई करना मतलब चार रेवोल्यूशंस आपने किए हैं। कितने रेवोल्यूशंस? चार रेवोल्यूशंस किए हैं, तो आप यहां पे पहुंचे हैं।
अंदर पहुँचने के बाद आप पाई बाई सिक्स पीछे आ गए। भैया यहाँ पहुँचने के बाद आप कहाँ आ गए? पाई बाई सिक्स यहाँ आ गए, यानी कि कुछ इस एंगल की बात आपसे चल रही है। तो आपका डेस्टिनेशन कौन सा क्वाड्रेंट है? तो जो डेस्टिनेशन क्वाड्रेंट है वह है आपके पास फोर्थ क्वाड्रेंट। डेस्टिनेशन क्वाड्रेंट कौन सा है? डेस्टिनेशन क्वाड्रेंट है आपके पास फोर्थ क्वाड्रेंट। आप फोर्थ क्वाड्रेंट में रुके। अच्छा, फोर्थ क्वाड्रेंट में आए कैसे? तो भाई फोर्थ क्वाड्रेंट में आए हो आप एट पाई में से कुछ माइनस करके। फोर्थ क्वाड्रेंट में कैसे आए हो आप? एट पाई में से कुछ माइनस करके, है ना। आप ये एंगल क्या लिखे हैं? Eight pi minus pi by six. तो पहले आप एट पाई पे पहुँचे चार चक्कर काटने के बाद और उसमें पाई बाय सिक्स माइनस किए तो आप फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच गए। गलत तो नहीं बोल रहा हूँ, सही बोल रहा हूँ। ये आपने ऐसा तरीका अपनाया है। तो एट पाई में से हमने पाई बाय सिक्स माइनस किया, तो बेसिकली आपका मोशन कहाँ से है? तो सर बेसिकली हम फोर्थ क्वाड्रेंट में आए हैं, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक कैसा होता है? नेगेटिव होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक कैसा होता है? नेगेटिव होता है ना। एक साइन पहले ही माइनस का लगा था, हम एक साइन और लगा देंगे। क्यों हमने ये साइन लगाया? क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक कैसा होता है? नेगेटिव होता है, इसीलिए हमने ये साइन लगाया। और जो पहले से लगा था उसको तो मैंने बाहर रखा है। अब सुनना आगे की कहानी। एट पाई में से थीटा घटाया, फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँचा। मेरा मोशन कौन सी एक्सिस से है? सर एट पाई में से पीछे आ रहे हो तो मेरा जो मोशन है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है, ये एक्स एक्सिस से है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है। मैंने आपको सिखाया था जब हॉरिजॉन्टल एक्सिस से आप आगे या पीछे मूव करते हैं तो रेशियो सेम रहता है। रेशियो क्या रहता है? सेम रहता है। तो यहाँ पे cosec eight pi minus pi by six था, अभी मालूम है क्या हो जाएगा? अभी भी वो कोसेक ही रहेगा, बस अब ये एट पाई लिखने की जरूरत नहीं है, ये माइनस लिखने की जरूरत नहीं है। आप अंदर क्या डाल दीजिए? आप अंदर डाल दीजिए पाई बाय सिक्स। तरीका सीखिए, समझिए, बहुत बार समझाया मैंने आपको। क्या मैंने लॉजिक दिया आपको? मैंने आपको ये बोला कि भैया एट पाई मतलब आप चार बार घूम के यहाँ पे पहुँचे और उसमें से पाई बाय सिक्स आपने घटाया, यानी कि आप फोर्थ क्वाड्रेंट में अटक गए। फोर्थ क्वाड्रेंट में क्योंकि आपका कोसेक नेगेटिव होता है तो एक नेगेटिव पहले से बैठा था, एक और नेगेटिव लग गया। और फिर मैंने ये बोला आप एट पाई में से पाई बाय सिक्स घटा रहे हैं, यानी कि आप हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मोशन कर रहे हैं। भैया पहले हॉरिजॉन्टल पे पहुँचे और फिर पीछे आए ना, तो मोशन तुम्हारा हॉरिजॉन्टल एक्सिस से हुआ। जब तुम्हारा मोशन हॉरिजॉन्टल एक्सिस से होता है, जो पहले था वही बाद में रहता है, पहले भी कोसेक बाद में भी कोसेक। पर ये एट पाई, ये माइनस लिखने की जरूरत नहीं, जो एंगल है सिर्फ उसको लिखो, पाई बाय सिक्स को लिखो, हो गई बात खत्म। माइनस माइनस क्या होता है? प्लस होता है। तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये बन गया कोसेक पाई बाय सिक्स, यानी कोसेक थर्टी डिग्री। भाई साइन थर्टी डिग्री कितना होता है याद है आपको? साइन थर्टी डिग्री हुआ करता था वन बाय टू, तो cosec thirty degree sine thirty degree का रेसिप्रोकल होगा, आंसर कितना मिलेगा? आंसर टू मिलेगा। ये फाइनल तरीका है आपके इस क्वेश्चन को हल करने का। इसमें जनरली कंफ्यूजन हो जाता है, पर जितना ज्यादा मैं सिंप्लीफाई कर सकता था मैंने वो किया है। बाकी अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी है ट्रिग्नोमेट्री की सारी, फिर तो आपके लिए कहीं पे एक्सप्लेनेशन में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए, तो ये क्वेश्चन भी हमने कर दिया है खत्म। I think ये सातवां क्वेश्चन था। बढ़ते हैं हम आठवें क्वेश्चन की तरफ। आठवें क्वेश्चन में प्योरली जो एंगल है रेडियन में है, ये थोड़ा सा सिंपल पड़ता है, देखना कैसे करेंगे अपन, आ जाओ।
तो हम लिखेंगे कि जो है ये बाहर tan है और अंदर 19 पाई बाई 3 है। देखना जरा ध्यान से, मैं कहूंगा कि ये जो 19 पाई बाई 3 है आप इसको लिख दीजिए, क्या लिख दीजिए आप इसको लिखिए 18 पाई प्लस पाई अपॉन 3। क्या लिखिए, 18 पाई प्लस पाई अपॉन 3। दोनों हिस्सों को 3 से डिवाइड कर दीजिए, तो कर दीजिए डिवाइड। दोनों हिस्से को 3 से डिवाइड जब करेंगे तो ये होगा tan तो बाहर ही रहेगा, अंदर आ जाएगा 18 पाई को आप 3 से डिवाइड करेंगे एंड आप फाइनली पाई को 3 से डिवाइड करेंगे। ऐसा आपने डिवाइड कर दिया, इसको सॉल्व किया। 18 को जब 3 से डिवाइड किया आपको मिला 6 पाई, ये कितना है, ये आपके पास ऑलरेडी पाई बाई 3 तो है ही, ये कुछ ऐसा मिल गया। तो tan 6 pi plus pi by 3। अब इसका तरीका समझो, tan 6 pi plus pi by 3, 6 pi का मतलब समझते हो, मैं आपको समझाता हूं। आप 6 पाई को लिख सकते हो 2 pi multiplied by 3 plus pi by 3। क्या लिख सकते हो, 2 pi multiplied by 3 plus pi by 3। यानी कि कायदे से 2 पाई इंटू 3 का मतलब यह है कि एक चक्कर, दूसरा चक्कर और फिर आपने तीसरा चक्कर काटा, है ना, चला यानी काटा। तो आप पहुंच गए कहां पे, आप पहुंच गए 6 पाई में। और 6 पाई में पहुंचने के बाद आपने पाई बाई 3 जोड़ दिया। 6 पाई में पहुंचने के बाद आपने पाई बाई 3 और जोड़ दिया, 60 डिग्री और जोड़ गया। यानी कि कायदे से आप कौन से क्वाड्रेंट में रुके, आप फर्स्ट क्वाड्रेंट में रुके। भाई फर्स्ट क्वाड्रेंट में tan कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, झूठ तो नहीं बोल रहा हूं, होता है ऑल पॉजिटिव। तो यहां पे नेगेटिव वगैरह का साइन लगाने का जरूरत नहीं। तुम्हारा मोशन कहां है, तुम्हारा मोशन है 6 पाई प्लस पाई बाई 3, तुम्हारा मोशन है 6 पाई प्लस पाई बाई 3, यानी कि तुम्हारा मोशन है हॉरिजॉन्टल एक्सिस से। जब तुम्हारा मोशन हॉरिजॉन्टल एक्सिस से आगे है तो भाई हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, हॉरिजॉन्टल एक्सिस मतलब ये लेटी वाली एक्सिस, जब लेटी वाली एक्सिस से ऊपर जाओ नीचे आओ, क्या तुम्हारा रेशियो बदलता है? नहीं बदलता। पहले रेशियो tan था, अभी भी रेशियो क्या रहेगा, tan रहेगा। इसीलिए तुम अभी भी यहां पे क्या लिखोगे, तुम अभी भी यहां पे tan लिखोगे, जो था वही रहेगा, चेंज नहीं होगा। जो था वही रहेगा, चेंज नहीं होगा। पहले tan था, अभी भी क्या होगा, tan होगा, चेंज नहीं होगा, because आपका मोशन कहां से है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है। एंड क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुंचने पे पॉजिटिव है तो पॉजिटिव का साइन लगाया नहीं, क्योंकि लगाते तो है नहीं। अब तो tan tan रहा, तो ये 2 पाई इंटू 3 6 पाई ये सब नहीं लिखना, ये प्लस प्लस नहीं लिखना, लास्ट में आ जाओ। एंगल क्या है, एंगल पाई बाई 3 है, तो अंदर क्या डाल देना है, अंदर डाल देना है पाई बाई 3। पाई बाई 3 का मतलब समझते हो 60 डिग्री, यानी कि क्या बन गया, ये बन गया है आपके पास tan 60 डिग्री। भाई tan 60 डिग्री का मतलब क्या है, tan 60 डिग्री का मतलब ये है कि आंसर आपको मिलेगा रूट थ्री। लीजिए, आपको जो चाहिए था आपने फाइंड कर दिया। ये पूरा डिस्कशन आपको समझ में आना चाहिए कि कैसे काम हुआ है। नहीं समझ में आ रहा है तो अलाइड एंगल्स को जो मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने आपकी बहुत सारी वीडियो बनाई है, एक वीडियो बनाई है मैंने अलाइड एंगल्स में, मैंने वहां पे समझाया था आपको कि अलाइड एंगल्स होते क्या हैं। अलाइड एंगल वाली वीडियो देखने के बाद मैंने आपके लिए बनाई थी एग्जांपल्स ऑन अलाइड एंगल, तो एक बार वो एग्जांपल ऑन अलाइड एंगल देखेंगे ना तब आपको ये डिटेल में डिस्कशन समझ में आएगा कि आखिर ये हो क्या रहा है। वरना वैसे भी मैंने यहाँ पे जितना क्लैरिफाई कर सकता था वहां पे क्लैरिफाई करने की कोशिश मैंने की है, ठीक है। चलो बढ़िया, अभी इस क्वेश्चन के बाद आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि कुछ ये है। साइन के अंदर है माइनस इलेवन पाई बाई थ्री। देखिएगा बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। आप एक प्रॉपर्टी से वाकिफ होंगे, कौन सी प्रॉपर्टी से वाकिफ होंगे? अगर साइन के अंदर माइनस थीटा है तो माइनस बाहर आ जाता है, तो ये बनता है माइनस साइन थीटा। आज साइन के अंदर minus eleven pi by three है तो हम बोलेंगे कि भैया इस साइन के अंदर क्या है, minus eleven pi by three है। माइनस को हम बाहर निकाल देंगे, ये बनेगा माइनस ऑफ साइन और अंदर है इलेवन पाई बाई थ्री। कोई परेशानी नहीं। अब ये इलेवन पाई बाई थ्री को सर क्या करोगे जरा वो समझाओ, तो देख लो भाई इलेवन पाई बाई थ्री है ना, इस इलेवन पाई को आप लिखेंगे twelve pi minus pi upon three. क्या लिखेंगे आप? Twelve pi minus pi upon three, twelve pi minus pi eleven pi. फिर तीन से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, माइनस बाहर बैठा ही है, ये तीन से डिवाइड करोगे ये होगा ट्वेल्व पाई को आपने थ्री से डिवाइड कर दिया, यहां पे आपने पाई को थ्री से डिवाइड कर दिया, बहुत ही जबरदस्त। चलो सॉल्व करते हैं इसको। तो ट्वेल्व पाई को जब थ्री से डिवाइड करोगे फोर पाई बचेगा, माइनस बाहर रहेगा, अंदर साइन है, ट्वेल्व पाई को थ्री से डिवाइड करने पे यहाँ पे फोर पाई बचा, यहाँ पे माइनस पाई बाई थ्री है, बहुत ही बढ़िया। अब आपको ये सोचना पड़ेगा कि ये four pi minus pi by three का मतलब क्या है, आ जाइए समझते हैं। भैया four pi minus pi by three का मतलब एकदम गहरी मतलब कॉन्सेंट्रेशन समझना। फोर पाई का मतलब है आप इसको लिख दो two pi multiplied by two minus pi by three. क्या है? Two pi multiplied by two minus pi by three. अगले पेज में लिखे क्या, चलो यहां पे लिखते हैं, हम लिखेंगे माइनस साइन और हमने क्या लिखा है, हमने लिखा है two pi multiplied by two minus pi by three, है ना। Two pi multiplied by two, two pi multiplied by two का मतलब यह है, टू पाई होता है एक रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन में दो मल्टीप्लाई कर रहे हो तो बेसिकली दो रेवोल्यूशन, और दो रेवोल्यूशन काटने के बाद पाई बाय थ्री माइनस कर रहे हो, यानी कि यहां पे देखो भाई तुमने एक चक्कर काटा टू पाई पे पहुंचे, दूसरा चक्कर काटा फोर पाई पे पहुंचे, और फोर पाई पहुंचने के बाद पाई बाई थ्री घटा दिया, यानी कि कायदे से कौन से क्वाड्रेंट में अटक गए तुम, चौथे क्वाड्रेंट में अटक गए। यही है ना खेल, तुम दो चक्कर काटे चार पाई पे पहुंचे और पाई बाई थ्री माइनस कर दिया, यानी कि तुम चौथे क्वाड्रेंट में अटक गए। लो भाई अटक गए चौथे क्वाड्रेंट में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यहां पे ये कि चौथे क्वाड्रेंट में आपका साइन, अब मैं इस लाइन के बाद इस लाइन के बाद डायरेक्ट इस लाइन पे बात कर रहा हूं। एक साइन बाहर माइनस है, आप उसको रहने दीजिए, ठीक है, आप परेशान मत होइए। चौथे क्वाड्रेंट में आपका साइन होता क्या है सर? साइन होता है नेगेटिव। भैया कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, साइन नेगेटिव होता है। तो एक माइनस साइन तो उस बात का लगा कि साइन क्या होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। हाँ सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सर एक बात बताओ, मोशन कौन से एक्सिस से हुआ है? तो जनाब आप 4 pi minus pi by three कर रहे हैं, 4 pi minus pi by three, यानी कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस से आपका मोशन हो रहा है। कहां से? हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, 4 pi minus pi by three, horizontal axis से मोशन हुआ है। भाई जब हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मोशन होता है तो साइन तो साइन में रहेगा, तो साइन ने अपना स्वरूप धारण कर लिया साइन। अब ये 4 पाई लिखने का मतलब नहीं, नेगेटिव लिखने का मतलब नहीं, तो क्या लिखने का मतलब जनाब? पाई बाय थ्री लिखने का मतलब। तो आपने लिख दिया अंदर क्या, पाई बाय थ्री। तरीका समझिए, मेथड समझिए, रटना नहीं है कि कैसे लिखा है, आप रटते हैं इसको, इसीलिए सवाल नहीं बनता है एग्जाम में। रटिए मत, समझिए क्या किया मैंने। 4 pi minus pi by three का मतलब है कि फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट दिखाया है मैंने, फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है तो नेगेटिव लगा दिया। भैया मैंने सिखाया 4 pi minus pi by three, यानी कि तुमने हॉरिजॉन्टल से मोशन किया, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से पीछे आए। जब भी हॉरिजॉन्टल से आगे आओ, ऊपर जाओ, जहां जाना है तुम्हें जाओ, जो रेशियो था वही रेशियो रहेगा, साइन साइन रहेगा। जो अंदर एंगल रहे उन चीजों के अलावा उसको लिख दो, साइन वाइन की परवाह मत करो, तो तुमने लिख दिया। ऐसा है लॉजिक ये पूरा। अब क्या सर, इतना तो कोई भी कर लेता है, तो आगे सुनो। तो भैया माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, हाँ जी सर हो जाएगा। तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा sine pi by three. Sine pi by three का मतलब है कि ये हो गया साइन 60 डिग्री। साइन 60 डिग्री का मतलब है कि आंसर आ चुका है रूट थ्री बाई टू, और लीजिए आपके सामने आंसर आ गया। इस टाइप के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, आपको तरीके मालूम होने चाहिए। इतना आइडिया है, यानी कि आपका बढ़िया आइडिया है। चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन सारी चीजों का भी, और इनका ले ही लिया है तो लगे हाथों यहां पे आके इन सारी चीजों का भी स्क्रीनशॉट ले ही लो। बहुत ही बढ़िया। चलो तो ये क्वेश्चन अपना हो चुका है खत्म, और इस क्वेश्चन के बाद अपन बढ़ सकते हैं अगले सवाल पे। तो ये नाइन्थ था, तो ये रहा आपका लास्ट टेंथ क्वेश्चन। चलिए डिस्कशन करें, आ जाइए। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको मैं पूरा सॉल्व करूं क्या? चलो कर देंगे भाई, बोला था तो करेंगे। तो यहां पे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि कॉट के अंदर माइनस थीटा होता है तो माइनस बाहर आ जाता है और वो बनता है माइनस ऑफ कॉट थीटा, ठीक है। ये प्रॉपर्टी मैं आपको सिखाना चाहूंगा। तो आज जो है हमारे पास कॉट के अंदर माइनस फिफ्टीन पाई बाई फोर है, तो ये माइनस बाहर आ गया, तो ये माइनस बाहर आ गया तो कॉट बचा और अंदर हो गया fifteen pi by four. Minus बाहर आ गया ना, अंदर क्या बचा, कॉट फिफ्टीन पाई बाई फोर।
अब ये 15 पाई बाय 4 को हमें दिमाग लगा के सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सर दिमाग लगाओगे? तो कॉट को बाहर रहने दो। 15 पाई को हम लिखेंगे 16 पाई माइनस पाई अपॉन 4। क्या लिखेंगे? 16 pi minus pi upon 4। 4 से दोनों तरफ क्या करेंगे? डिवाइड कर देंगे। चलिए इसे डिवाइड कर देते हैं, तो चलो कर देते हैं डिवाइड। तो माइनस कॉट बाहर रहा, तो यहां पे आपने 16 पाई को 4 से डिवाइड कर दिया और फिर पाई को 4 से डिवाइड कर दिया। बिल्कुल सही बात है सर। आपने इसको सॉल्व किया, माइनस बाहर रहा, 16 पाई बाय 4 बनता है आपके पास 4 पाई, ये 4 पाई माइनस पाई बाय 4 बन गया। बिल्कुल सही बात है सर। वापस से वही डिस्कशंस मैं आपसे कर लेता हूं। अब देखिए 4 पाई का मतलब तो आप समझते हैं, चलो अगले पेज पे ही करेंगे। हमने क्या लिखा? हमने लिखा है minus cot 4 pi minus 4। अब मैं माइनस पाई बाय 4 है ना, अब मैं उतना परेशान नहीं करूंगा आपको, डायरेक्ट बताइए मुझे 4 पाई का मतलब समझते हैं ना आप? बिल्कुल सर, 4 पाई का मतलब होता है कि एक चक्कर में 2 पाई, दो चक्कर में 4 पाई, और 4 पाई पहुंचने के बाद हम पाई बाय 4 पीछे आ गए, यानी कि हम अटके कहां? हम अटके फोर्थ क्वाड्रेंट में। गलत बोल रहा हूं क्या भाई? 4 पाई मतलब दो चक्कर काट के तुम यहां पे पहुंचे और पाई बाय 4 पीछे, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गए। फोर्थ क्वाड्रेंट में तुम्हारा कॉट कैसा होता है सर? फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट नेगेटिव होता है, तो पहले ही माइनस लगा था, एक और माइनस हमने क्या करा, लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं सर। अब सर फोर्थ क्वाड्रेंट में तो आप आए हो, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से आए हो कि वर्टिकल एक्सिस से? तो जनाब मैं पहले 4 पाई पे पहुंचा और फिर पाई बाय 4 माइनस किया, यानी कि हॉरिजॉन्टल से पीछे आया। जब मैं हॉरिजॉन्टल से आगे जाऊं पीछे जाऊं रेशियो सेम रहता है। पहले कॉट था तो आज भी कॉट लगाएगा, अंदर पाई बाय 4 था तो भैया डिट्टो पाई बाय 4 जो है बाहर आ जाएगा। परेशानी तो नहीं? नहीं सर, समझ गए ना। पहले तो फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचे तो एक नेगेटिव साइन फोर्थ क्वाड्रेंट का, because cot is positive negative in fourth quadrant, and then क्योंकि 4 pi minus pi by 4 यानी कि फोर्थ से पीछे आना, तो मतलब हॉरिजॉन्टल 4 पाई से पीछे आना यानी कि हॉरिजॉन्टल से पीछे आना या आगे जाना, तो रेशियो सेम रहेगा कॉट का कॉट, जो एंगल था उसको लिख दो, माइनस माइनस प्लस बन गया, तो ये बन गया cot pi by 4। Pi by 4 का मतलब तो जानते ही हो, पाई बाय 4 का मतलब होता है 45 डिग्री, तो ये बन गया कॉट 45 डिग्री। कॉट 45 डिग्री का मतलब होता है 1, तो आंसर कितना आ गया? आंसर आ गया 1। जल्दी से ले लीजिए इस चीज का स्क्रीनशॉट, और अगर इसका ले लिया है तो फटाफट यहां पे आके इस चीज का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो यहां पे अपना जो एक्सरसाइज है होता है खत्म, क्योंकि हमारे एक्सरसाइज में सिर्फ 10 ही क्वेश्चन थे। आपको यहां पे एक चीज रियलाइज होगी कि सर एक्सरसाइज में कम क्वेश्चन होते हैं और जब आप एग्जाम्पल्स की वीडियोस लाते हो तो ढाई ढाई घंटे के बना देते हो। कारण है भैया एग्जाम्पल में इतनी वैरायटी कवर करवा देता हूं कि एक्सरसाइज उसके सामने कुछ बचती ही नहीं। अब अगर सिर्फ NCERT करोगे आप अपने एग्जाम के लिए फिर तो एनफ, ऑल्दो एनफ है एग्जाम के लिए, पर फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं बनेगा, आपकी मैथ्स अच्छी नहीं होगी। इसीलिए मेरा ऑब्जेक्टिव रहता है कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन सब कुछ आपके लिए लाऊं। तो यहाँ पे ये वीडियो होता है खत्म। Last but not the least, यहाँ पे Magnet Brains के वेबसाइट के बारे में आप जान लीजिए। जगह वो है जहां पे एजुकेशन फ्री है, तो कैसे अचीव करना है इस जगह को, तो गूगल क्रोम खोलिए, टाइप करिए www.magnetbrains.com, website खुलेगी। इस वेबसाइट पे जाते ही सीबीएसई इंग्लिश वाले सेक्शन को सेलेक्ट करते ही, क्लास 11th को सेलेक्ट करते ही आपके सामने class 11th का कोर्स स्टेटस खुलेगा।
इसमें ये रहा मैं, ये रहा वॉच नाउ, दबा दो। जैसे ही दबाओगे तो मैंने जो जो चैप्टर्स पढ़ा दिए वो मिल जाएंगे। चैप्टर पे क्लिक करना, वीडियो प्ले हो जाएगी और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्ले होती है, कोई भी पैसा नहीं देना है, यानी कि फ्री एजुकेशन है, क्वालिटी एजुकेशन है। तीन काम जरूर करना, like, share and subscribe. Share करना जरूरी है क्योंकि फ्री एजुकेशन है, जितनी दूर तक बात पहुंचेगी उतना बढ़िया काम होगा, है ना। बाकी कुछ डाउट लगे इस वीडियो से रिलेवेंट, बिल्कुल कमेंट सेक्शन आपके सामने है। वीडियो पसंद आई, समझ आई तो कमेंट सेक्शन अगेन आपके सामने है, थोड़ी तारीफें कर दीजिए, जोश बढ़ता है, खुशी होती है, मोटिवेशन मिलता है, इंस्पिरेशन मिलता है, आगे का कंटेंट और अच्छा आपको मिलता है। तो कमेंट करने से फायदा आपको ही है, ऐसा बताना चाहता हूं मैं, है ना। तो कर दो जरा। बाकी that's all for this video. आने वाले वीडियो में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का, जिसको कहते हैं sum and difference of angle. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। अभी अपन मालूम है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के कह लो 45% पार्ट अपन ने कवर कर लिया, 45 भी नहीं, मैं बोलूंगा 40% पार्ट। इतने वीडियोस में अपन ने सिर्फ 40% पार्ट कवर किया। अब जो वीडियोस आएंगी ना, वो वीडियोस कवर करेंगे आपका ट्रिग्नोमेट्री का वो पोर्शन जो बहुत दमदार है, मजा आ जाएगा। So stay tuned at Magnet Brains for further content.